हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे Sankashti Chaturthi के बारे में बात करने वाला हूं। इस वीडियो में मैं आपको Sankashti Chaturthi के बारे में बताने वाला हूं और साथ में इसका महत्व भी बताने वाला हूं। इसके साथ मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि Sankashti Chaturthi के दिन कौन से समय पर चांद निकल सकता है। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताने वाला हूं कि Sankashti Chaturthi कौन से दिन आने वाली है। आपको बता दें कि Sankashti Chaturthi 2 मार्च 2021 को है और इस दिन ट्यूसडे यानी मंगलवार का दिन है। तो जैसा कि आपको पता होगा कि मार्च के महीने में होली, महाशिवरात्रि जैसे कई महत्वपूर्ण त्यौहार आते हैं और इसी दौरान कई महत्वपूर्ण व्रत के त्यौहार भी मार्च के महीने में हैं। 2 मार्च यानी मंगलवार के दिन गणेश Sankashti Chaturthi व्रत रखा जाना है। आपको बता दें कि पूर्णिमा के बाद आने वाली चतुर्थी को Sankashti Chaturthi कहा जाता है और इस दिन लोग गणेश जी की पूजा अर्चना करते हैं और इस दिन लोग व्रत रखते हैं और उनका व्रत रात को चांद देखकर ही पूरा होता है। तो जहां पर मैं आपको चांद का समय बताने वाला हूं कि 2 मार्च को चांद कब निकल सकता है। समय बताने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि ये जो मैंने आपको अभी समय बताया है, इसमें आप तकरीबन 25 या 30 मिनट ऐड कर दीजिए। अगर मैं मुंबई की बात करूं तो मुंबई में चांद नौ बजकर फिफ्टी थ्री मिनट पर निकलेगा और हैदराबाद की बात करूं तो हैदराबाद में चांद नौ बजकर बावन मिनट पर निकलेगा। विशाखापट्टनम में चांद नौ बजकर नौ मिनट पर, पुणे में चांद नौ बजकर अड़तालीस मिनट पर, नासिक में चांद नौ बजकर पचास मिनट पर और नागपुर में चांद नौ बजकर अट्ठाईस मिनट पर निकल सकता है। ये जो मैंने अभी आपको समय बताया है, इस समय में आप 25 या 30 मिनट ऐड कर दीजिए। इसके बाद ही आप चांद देख पाओगे। अभी मैं आपको कुछ और शहरों के बारे में बताने वाला हूँ। चेन्नई में चांद नौ बजकर उन्नीस मिनट पर, बेंगलुरु में चांद नौ बजकर तीस मिनट पर, इंदौर में चांद नौ बजकर तिरतालीस मिनट पर और भोपाल में चांद नौ बजकर छत्तीस मिनट पर, जयपुर में चांद नौ बजकर छियालीस मिनट पर और कोलकाता में चांद तकरीबन आठ बजकर पचास मिनट पर निकलेगा।
तो जैसा कि अभी मैंने आपको इस वीडियो में बताया है कि जो भी मैंने आपको अभी समय बताया है, इस समय में आप 25 या 30 मिनट ऐड कर दीजिए। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी? अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।